हेलो एवरीवन, मैं हूं Advocate Rahul Mishra और आज की वीडियो में हम लोग ये सोच समझने की कोशिश करेंगे कि 376 के मैटर में अगर आप कंसेंट की बात करते हो और कंसेंट साबित करने की कोशिश करते हो और कंसेंट एक तरीके से आप प्रूफ भी कर ले जाते हो, तो उसमें दूसरा एंगल भी है कि विपक्षी का वकील आपको कंसेंट साबित करने के बाद भी फंसा सकता है। वो कैसे, डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं लखनऊ, Delhi, Allahabad में, तो आप अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराकर मुझसे मिल सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, 376 का मुकदमा बेहद हीनियस नेचर का क्राइम है। इसमें अगर जो रियल कल्प्रेट्स हैं, जो रियल दोषी, रियल अपराधी हैं, उनको वास्तविकता में सज़ा मिलनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो वास्तविकता में दोषी नहीं है, जिनका, जिनके द्वारा कोई चीज़ करी नहीं गई है, अगर मान लो कोई उनके बीच किसी व्यक्ति के साथ, किसी महिला के साथ उनके शारीरिक संबंध बने और आपसी सहमति से भी बने हुए हैं, तो उस कंडीशन में उसको सज़ा नहीं होनी चाहिए। अब दरअसल क्या होता है कि जैसे ही कोई एफआईआर रजिस्टर हुई तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कहते हैं कि साहब हम जाके कंसेंट साबित कर देंगे, कंसेंट प्रूफ कर देंगे, हम कहेंगे कि हमारे बीच में जो कुछ भी हुआ था सहमति से हुआ था, फोटोग्राफ्स थे, ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स थी, वो सारी चीज़ें थी। लेकिन अब वहाँ पर पेंच दूसरा भी है कि आप कंसेंट साबित करने के बाद भी फंस सकते हो। वो कैसे? सबसे पहली चीज़ तो थोड़ा सा इसको मैं एक्सप्लेन कर दूं कि रेप का मैटर ऐसा होता है कि रेप रा से रेप, रा से रजिस्ट, मतलब रेप जब भी होगा उसमें महिला अपने आप को बचाने की चेष्टा पूरी करेगी, शारीरिक संबंध बनाने से रोकने की चेष्टा करेगी। इस बचाने की खुद को जद्दोजहद में उसको चोट आ जाएंगी, आंतरिक और बाह्य दोनों, क्योंकि वो जो भी व्यक्ति उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करने की कोशिश कर रहा होगा वो बाय फोर्स कर रहा होगा और इस दौरान दोनों में हाथापाई भी हो सकती है, चोट भी आ सकती है। लेकिन अगर किसी प्रकार की कोई you know medical injury नहीं है, इंटरनल एक्सटर्नल कोई इंजरी नहीं है, तो कैसे माना जाए भैया रेप है? अब यहाँ पर आप कहोगे साहब एक तरफ आप कह रहे हो कि कैसे माना जाए रेप है, दूसरी तरफ आप वो कंसेंट वाले मैटर में आ रहे हो। हाँ, जहाँ पर कंसेंट है, आपसी सहमति से दोनों लोगों के बीच में शारीरिक संबंध बनाए गए हैं, तो उसमें बिल्कुल भी बॉडी पर कोई इंजरी नहीं होगी, ना इंटरनल ना एक्सटर्नल। किसी प्रकार से अप्राकृतिक तरीके से कोई कृत्य नहीं किया गया होगा कि चोट लगे या जो है बीमारी हो जाए या कुछ ऐसा हो जाए। लेकिन इसके बाद भी क्या होता है, जहाँ कंसेंसुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप होता है, लंबे समय तक घूमने टहलने के बाद, होटल में पार्टी करने के बाद, पैसे लेने के बाद जब वापस करने की बारी आती है या कुछ ईगो हो जाता है, उसके बाद क्या होता है कि लड़की गई पुलिस स्टेशन, उसने एफआईआर लॉन्च करा दी कि ऐसा ही इन्होंने मेरे साथ शारीरिक संबंध बनाए। अब आप पुलिस स्टेशन में गए, आपने कहा भैया मेरे पास फोटो है, ऑडियो है, वीडियो है जिसमें ये कह रही हैं कि हम दोनों की सहमति से सब कुछ था। अब लेकिन यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना, महिला के पास ऑप्शन क्या है, क्योंकि 376 का कानून बेसिकली जेंडर बायस्ड है, बेहद जेंडर बायस्ड है। इसमें पुरुषों के अधिकारों की कोई बात ही नहीं, क्योंकि महिला का कानून है, महिला के पक्ष में।
शारीरिक शोषण उसके साथ ही हो सकता है। ऐसा सरकार मानती है और कानून के बनाने वाले लोग मानते हैं, कानून के जानकार मानते हैं, हम तो तुच्छ कोटि के व्यक्ति हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि उसने, आपने कहा कि हमारे बीच में सब कुछ कंसेंट से था। महिला ने कहा हाँ बिल्कुल कंसेंट से था, इन्होंने मुझे शादी के बारे में कहा था कि हम तुमसे शादी करेंगे, तुम्हारे साथ मैरिज सोलमनाइज करेंगे, और उसके बाद इन्होंने मेरे साथ लगातार शारीरिक शोषण कर लिया, क्योंकि I was about to get married with him, मेरी शादी इनसे होने वाली थी, फिक्स हो गई थी, एक सर्टेन डेट टाइम पीरियड पे होने वाली थी, कहीं मंदिर वंदिर गए थे आपस में दोनों लोग, तो वहाँ की फ़ोटो खींच ली और दिखा दिया मंदिर पर हमारे समाज के लोगों के सामने एंगेजमेंट हो गई थी। उस कंडीशन में क्या करोगे? फिर तो हो गया ना फॉल्स प्रीटेक्स्ट ऑफ मैरिज का मुकदमा रजिस्टर हो गया, आप जेल चले गए, गिरफ्तारी हो गई आपकी। अब आप कह रहे हो साहब शादी तो कोई भी सोलमनाइज करने के लिए तैयार हो सकता है, शादियाँ बनती हैं और टूटती हैं, अब इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है कि हम शादी कर ले टूटेगी नहीं, अब वो अलग का विषय है। लेकिन मौके पे महिला जानबूझ के जो एफ I R false आपके विरुद्ध लिखा रही है वो शादी क्यों करना चाहती है आपसे? इसलिए करना चाहती है कि भाई उन लोगों के मन में एक शंका है कि आधी प्रॉपर्टी की हम अधिकारिणी हो जाएंगे, एलिमनी मांग लेंगे, मेंटेनेंस मांग लेंगे, हमारा काम चल जाएगा, क्योंकि आप अच्छा कमा रहे हो, आपके पास अच्छी प्रॉपर्टी और आप दोगे भी छुटकारा पाने के लिए, है ना। ये सारी चीज़ें होती हैं। अब सबसे बड़ी बड़ी बात यह है कि कंसेंट वाली बात पे आता हूँ मैं। जैसे कंसेंट की बात कर रहा था कि आप कह दोगे कि साहब मेरे बीच में, इनके बीच में कंसेंट से था, सब कुछ कंसेंशुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप था, आपसी सहमति से था, दोनों लोग तैयार थे, लेकिन महिला के पास कुछ कंडीशन है, उन कंडीशंस को अगर वो एक्सप्लेन कर ले जाती है, उन कंडीशंस को वो फुलफिल कर लेगी, तो उसकी दी हुई कंसेंट का भी कोई मतलब नहीं होगा। अब वो कह देगी कि इन्होंने मुझे भय दिया था अपने फेवर में सबूत बनाने के लिए कि तुम जैसा है मैं बोल रहा हूँ तुम्हें वैसा ही करना होगा, अगर तुम वैसा नहीं करोगी तो मैं तुम्हें मार दूंगा। मतलब उसने कंसेंट जो ली अंडू इन्फ्लुएंस में ली, मतलब एकदम भयंकर प्रभाव में आके उसने आपकी कंसेंट ले ली कि नहीं करोगे सेक्सुअल रिलेशनशिप तो तुम्हें तुम्हारे साथ ऐसा कर देंगे। अंडू इन्फ्लुएंस में ले ली, कोहर्शन में ले ली, फियर में लिया, मौत का भय दिखाकर उसने आपकी कंसेंट ऑब्टेन कर ली और सेक्सुअल रिलेशनशिप इस्टेब्लिश कर लिया। या फ्रॉड से कि आपको उसने जैसे मान लीजिए बताया कि जो है आ, हम जो है कोर्ट मैरिज करे ले रहे हैं या ये करे ले रहे हैं, या तुम मेरी पत्नी हो अगर कोई ल्यूनेटिक है हल्की सी, तो ये सब सारी चीज़ें undue influence, coercion, fraud, misrepresentation, ये सारी चीज़ें करके अगर आपकी कंसेंट उसने ऑब्टेन करी हुई है या आपने कंसेंट इस तरीके से ली हुई है, अगर ये महिला साबित करने में सक्षम हो गई तो आपकी कंसेंट का भी कोई मतलब नहीं रह गया, आप जेल चले जाएंगे, आप गिरफ्तार हो जाएंगे, आपके ऊपर रेप चार्जेस लग जाएंगे। और सबसे खास चीज़ ये है कि प्री इन्वेस्टिगेशन करने की पावर तो पुलिस के पास है ही नहीं। कोई मामला रजिस्टर हो, पुलिस कहे कि हम भैया प्री इन्वेस्टिगेशन करेंगे फिर एफआईआर लिखेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं। पुलिस के पास ये शक्ति ही नहीं है। सीआरपीसी में कहीं बताया नहीं कि पुलिस प्री इन्वेस्टिगेशन करेगी, पहले एफआईआर लिखेगी, उसके बाद चीज़ें कार्रवाई करेगी, इन्वेस्टिगेशन करेगी। इन्वेस्टिगेशन में लगेगा कि भाई उसको एफआईआर लगाना चाहिए या क्लोजर रिपोर्ट लगानी चाहिए या चार्जशीट लगानी चाहिए तो लगाएगी। लेकिन पुलिस की औकात जनरली नहीं होती तीन सौ छिहत्तर के मामले में जो है कि वो एफआईआर लगा दे या स्पंज कर दे मुकदमा। सब कुछ एविडेंस होने के बाद भी लड़के के पक्ष में कुछ भी नहीं होता।